राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका simple and unique kitchen में। मैं आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता, जो सिर्फ एक चम्मच घी से और बिना आलू के बनकर तैयार हो जाएगा। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने दो प्याज लेकर उन्हें अच्छे से धोकर छील लिया है। इसके बाद मैं इन्हें काटूंगी। हमें कुछ इस तरह से काटना है, हमें इसकी रिंग्स निकालनी है जो इसकी आउटर रिंग्स होती हैं। तो मैं कुछ इस तरह से अपनी प्याज काटूंगी। अब इसके बाद मैं इसके बीच वाले पोर्शन को अलग करके इसकी आउटर से रिंग्स को अलग-अलग कर लूँगी। इसी तरह से हमें अपनी सारी रिंग्स निकालनी है अनियन से, और इस बीच वाले पोर्शन को मैं अभी अलग रखूँगी और इसे बारीक कट कर लूँगी। मैंने अपनी दोनों प्याज को ऐसे ही इसमें से सारी रिंग्स निकाल ली हैं। आपको इसी तरह से सारी प्याज काटनी है। आप चाहें तो और भी ज़्यादा ले सकते हैं अगर आपके यहाँ खाने वाले लोग ज़्यादा हैं। मैंने दो प्याज से ये नाश्ता बना रही हूँ। देखें दोस्तों, मैंने सारी रिंग्स को काट कर अलग कर लिया है। इसके बाद मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है। जो मेरी बीच वाली प्याज बची थी मैंने उसे बारीक कट कर लिया है। इसके बाद मैंने थोड़े से स्वीट कॉर्न लिए हैं, आधा कप कटी हुई शिमला मिर्च, आधा कप बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ा सा धनिया। इसके बाद मैंने ग्रीन चिली ली है एक, आप चाहें बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद मैंने लिया है बेसन। बेसन को मैं अभी चार चम्मच डालूंगी इसमें। इसके बाद आपको अगर ज़रूरत लगेगी तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद एक चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चम्मच ऑरिगेनो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि हमारा बेसन हमारे सारी वेजीज पर चढ़ जाए। आप चाहें तो इसमें और भी वेजीज ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर, या इसमें से कोई वेजीज हटा भी सकते हैं। अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालूंगी और इसे एक मिक्सचर का घोल बनाऊंगी। अब मैंने इसमें बेसन कम था तो मैंने बाकी का बचा हुआ बेसन भी इसमें ऐड कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार करना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक करें और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज पर नए हैं तो मेरे पेज को सब्सक्राइब और फॉलो करें। दोस्तों, हमारा ये मिक्सचर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की रहेगी। इसके बाद मैं एक तवा लेकर उसे पूरी तरह से ऑयलिंग कर लूँगी। मैंने एक चम्मच ऑयल से ही इसे पूरा ऑयलिंग किया है। आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन हमने कम घी में इस रेसिपी को बना रहे हैं तो मैंने एक चम्मच घी ही लगाया है। इसके बाद मैंने अपनी सारी onion rings को इसके ऊपर रख लिया है। इसके ऊपर रखने के बाद मैंने अपनी गैस ऑन की है। इसके बाद जो मेरा मिक्सचर था, मैंने उस मिक्सचर को अच्छी तरह से चलाकर एक एक चम्मच हमें सारी रिंग्स में इसे फिल करना है। इसे अच्छी तरह से हमें सारी रिंग्स फिल करनी है। दोस्तों, हमें इसे बहुत ओवर ऊपर तक फिल नहीं करना है, वरना ये बाहर निकलेगा। हमें इसकी लेवल तक ही इसे फिल करना है। तो दोस्तों, हमने एक एक करके अपनी सारी रिंग्स को इस मिक्सचर से फिल कर लेंगे।
इसे आराम से आप फिल करें, गैस को एकदम कम रखें, एकदम लो फ्लेम पर रखें और इसे फिल कर लें। दोस्तों, मैंने ये सारे अपने रिंग्स को फिल कर लिया है। इसके बाद मैं इन्हें अच्छी तरह से सेकूंगी। हमें दोनों तरफ से इन्हें पलट कर सेकना है। देखिए दोस्तों, मेरे एक साइड से सेक गए हैं। अब मैं एक एक करके अपने सारे रिंग्स को दूसरी साइड से भी सेकने के लिए पलट रही हूँ। आप चाहें तो इसमें और घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप इतने घी से भी इन्हें अच्छी तरह से सेक सकते हैं। तो दोस्तों, ये मेरे दूसरी साइड से भी सेक रहे हैं। इसे अच्छी तरह से सेकें और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। आप कभी भी इसे ट्राई करें, कभी भी बहुत जल्दी नाश्ता बनाना है तो आप इसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये मेरा बनकर तैयार है। मैंने अपनी सारी रिंग्स को अपनी एक प्लेट में निकाल रही हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, सिक चुके हैं दोनों तरफ से। तो दोस्तों, तैयार है हमारा आज का पाँच मिनट में बनने वाला बिना आलू के और एक चम्मच घी में बनने वाला नाश्ता। इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने बच्चों को खिलाइएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये आपके घर पर आप सभी को कैसा लगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर नए हैं तो मेरे पेज को सब्सक्राइब और फॉलो करें। धन्यवाद दोस्तों।